Anokha post. Corona की दूसरी लहर के कारण हुए लॉकडाउन में देश के कई हिस्सों में कल कारखाने और रोजगार बंद हुए। बड़ी संख्या में लोग बेरोजगार हुए, लेकिन पश्चिम चंपारण के चनपटिया के स्टार्टअप जोन में काम होता रहा। रेगुलर रेडीमेड कपड़ों के अलावा मास्क व विंटर सीजन के कपड़े बनते रहे। नमस्कार, स्वागत है आपका Anokha Post चैनल में। दोस्तों, अभी हम आए हैं बेतिया में और बेतिया के चनपटिया गांव में यहाँ पर उद्योग लगा है, गारमेंट उद्योग, जो कि अभी बिहार में बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है। और इसकी सबसे मुख्य बात यह है कि जो लोग कोरोना काल में लौट के अपने गांव आए थे, उनके लिए यहाँ पर उद्योग लगाया गया है। यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें बन रही हैं और कैसे-कैसे लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं और काम मिल रहा है। अभी भी काम तेजी से चल रहा है। चनपटिया में स्टार्टअप जोन की शुरुआत बीते साल लॉकडाउन के बाद हुई थी। यहाँ पंजाब, गुजरात व मुंबई से लौटे बिहारी कुशल कामगारों ने प्रशासन की मदद से यूनिट लगाई। यहाँ टी शर्ट, जैकेट, साड़ी पर work, lehenga, undergarments, ladies suit, palazzo सहित अन्य के निर्माण का काम शुरू हुआ। अभी तकरीबन 23 यूनिट काम कर रही है। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर आई तो काम पर असर पड़ने की आशंका जताई जा रही थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मास्क निर्माण का अतिरिक्त काम मिला। पहले चरण में विभिन्न कंपनियों के लिए सवा दो करोड़ के 15 लाख मास्क तैयार किए गए। यहाँ के कारोबारी बताते हैं कि उत्तर प्रदेश, गुजरात, पंजाब, नोएडा तक सप्लाई हुई है। सूबे में भी इसकी मांग रही। आपको बता दें कि लॉकडाउन में जैकेट का निर्माण भी जारी रहा। कारोबारियों ने बताया है कि पिछले महीने उत्तर प्रदेश के खलीलाबाद से करीब 20 लाख के दस हजार जैकेट का ऑर्डर मिला है। तीन दिन पहले 500 जैकेट की पहली खेप भेजी गई है। तो वहीं दूसरे कारोबारी ने बताया है कि बिहार पुलिस से ट्रैक सूट निर्माण का ऑर्डर मिला है। पहले फेज में बेतिया पुलिस लाइन को 200 ट्रैक सूट की सप्लाई की जाएगी। इसके अलावा बगहा पुलिस लाइन व एसएसबी को भी सप्लाई भेजनी है। सैनिटरी पैड के निर्माता ने भी बताया है कि उन्होंने मई में ओडिशा के ब्रह्मपुर में 12 लाख रुपए के सैनिटरी पैड की आपूर्ति की है। ट्रैक सूट, लोअर व शर्ट आदि के निर्माता ने बताया है कि लॉकडाउन के बावजूद यूनिटों में काम चलता रहा है। आपको बता दें कि इस साल फरवरी और मार्च में एक करोड़ नब्बे लाख रुपए का कारोबार हुआ था, जबकि अप्रैल और मई में यह आंकड़ा तीन करोड़ दस लाख के पार पहुंच गया था। लॉकडाउन से पहले विभिन्न यूनिटों में तकरीबन 450 कारीगर काम कर रहे थे। मास्क व अन्य मांग आने पर इनकी संख्या 600 से अधिक हो गई। जिलाधिकारी ने बताया है कि चनपटिया का स्टार्टअप जोन में जिला प्रशासन की ओर से सभी सुविधा मुहैया कराई जा रही है। बेहतर माहौल के कारण इसका लगातार विकास हो रहा है। आपको बता दें कि अभी भी जिला वासियों को यह विश्वास नहीं हो पा रहा है कि उनके पास अपने गृह जिले में नौकरी है और वहां काम करने के साथ-साथ अपने परिवार के साथ रह भी पा रहे हैं। स्टार्टअप जोन पिछले साल शहरों से प्रवासियों के पलायन के जवाब में जिला प्रशासन की पहल का हिस्सा है, जिसने हजारों बेरोजगार लोगों को बिहार के दूरवर्ती इलाकों तक उनके घरों के पास काम दिलवाया है। इसके पीछे विचार यह था कि पलायन करने वाले इन श्रमिकों के कौशल का इस्तेमाल करके उन्हें उनके घर के करीब ही रोजगार मुहैया कराया जाए। यह सब जिला प्रशासन की तरफ से क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे प्रवासी श्रमिकों के कौशल के बारे में लेखा जोखा तैयार करने का आदेश दिए जाने के साथ साथ शुरू हुआ था, जहां शहरों से लौटने वाले तमाम प्रवासी श्रमिकों को रखा जाता था। इस मैपिंग से पता चला कि ये प्रवासी कई तरह की प्रतिभाओं के धनी हैं और अलग अलग क्षेत्रों में काम करने में कुशल हैं।
और यहीं से शुरू हुआ बिहार का अपना स्टार्टअप जोन, जहां पे अभी 27 यूनिट हैं जिन्हें विभिन्न उद्यमियों की तरफ से स्थापित किया गया है। इस काम में उन्हें जिला प्रशासन की तरफ से कर्ज और मशीनरी उपलब्ध कराने में मदद मुहैया कराई गई थी। तो अगर आपको भी ज़रूरत है कि अपने बिहार में अगर आप रोज़गार करना चाहते हैं, यानी कि आपको नौकरी चाहिए, तो आप चनपटिया जा सकते हैं। वहां जाके इंटरव्यू देना होगा, वहां पे आपको अपना कौशल और प्रतिभा दिखानी होगी, चाहे आप जिस फील्ड में भी काम कर रहे हो, क्योंकि वहां पे रेडीमेड आधारभूत के हिसाब से ही काम हो रहा है। तो अगर आप रेडीमेड में यानी कि कपड़े सिलने या बनाने के लिए आप जाने जाते हैं तो आप अपनी प्रतिभा दिखाइए और वहाँ पर आप नौकरी पा सकते हैं। कुछ ही वक्त में ये जगह इतना खास हो गया कि बिहारियों के लिए इसे आप सूरत कह सकते हैं। जो कारीगर दूसरे शहरों में जाते थे, जो कारीगर महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली और ऐसे न जाने कितने ही शहरों में पलायन कर जाते थे, अब उनके लिए बिहार में एक छोटी सी उम्मीद की किरण जागी है।